हेलो स्टूडेंट, मेरे चैनल टारगेट golden knowledge में आपका फिर से स्वागत है। तो आज हम जानेंगे मैस्लो का अभिप्रेरणा सिद्धांत क्या है। तो कलम और कागज लेकर तैयार हो जाओ। इस सिद्धांत को आमतौर पर एक पिरामिड के रूप में प्रस्तुत किया जाता है, जिसमें सबसे निचले स्तर पर सबसे बुनियादी आवश्यकताएं होती हैं और सबसे ऊपरी स्तर पर सबसे उच्च स्तरीय आवश्यकताएं होती हैं। इस पिरामिड में पांच स्तर होते हैं। शारीरिक आवश्यकताएं, फिजियोलॉजिकल नीड्स। ये सबसे बुनियादी आवश्यकताएं होती हैं, जैसे कि खाना, पानी, नींद, वायु और आश्रय। इन आवश्यकताओं की पूर्ति के बिना इंसान का जीवित रहना मुश्किल होता है। सुरक्षा आवश्यकताएं, सेफ्टी नीड्स। इसमें शारीरिक सुरक्षा, रोजगार, संसाधनों की उपलब्धता, स्वास्थ्य और संपत्ति की सुरक्षा शामिल है। व्यक्ति तब सुरक्षित महसूस करता है जब ये आवश्यकताएं पूरी होती हैं। सामाजिक आवश्यकताएं, लव एंड बिलोंगिंगनेस नीड्स। इसमें मित्रता, प्रेम, पारिवारिक संबंध और सामाजिक समूह में स्वीकृति शामिल है। व्यक्ति की भावना संबंधी और सामाजिक जुड़ाव की आवश्यकता होती है। आत्मसम्मान आवश्यकताएं, एस्टीम नीड्स। इसमें आत्मसम्मान, आत्मविश्वास, उपलब्धि की भावना और दूसरों का सम्मान शामिल है। व्यक्ति को अपनी योग्यता और मूल्य का अनुभव करने की आवश्यकता होती है। स्वत स्फूर्ति आवश्यकताएं, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन नीड्स। इसमें अपनी पूर्ण क्षमताओं और प्रतिभाओं का विकास, रचनात्मकता और आत्म साक्षात्कार शामिल है। यह व्यक्ति की सर्वोच्च आवश्यकता होती है और इसे पूरा करने में व्यक्ति अपने सभी संभावित क्षमताओं का उपयोग करता है। वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।